Rare is the union of beauty and purity. There is nothing more pure and beautiful than a person who always speaks truthfully with a childlike heart. To the pure, all things are pure. Yudhishthir के पूछने पर लोमश ऋषि mandhata की कहानी ऐसी कहने लगे कि राजा युवनाश्व इक्ष्वाकु वंश में उत्पन्न हुए और वह मंत्रियों पर राज्य छोड़कर वन में रहने लगे और उन्होंने एक बार महर्षि भृगु के पुत्र से पुत्र प्राप्ति के लिए यज्ञ कराया। उस रात के समय पर उपवास से गला सूख जाने के कारण राजा को बड़ी प्यास लगी। उन्होंने आश्रम के भीतर जल के लिए ढूंढना शुरू किया। सभी थक कर गाढ़ निद्रा में सो रहे थे। वहीं पर कलश में राजा ने पानी देखा और किसी को भी ना उठाते हुए वो पानी पी लिया। दरअसल ऋषि ने अपने तपोबल से मंत्रपूरित जल को वो कलश में रखा था। सुबह उठने के बाद सभी ने देखा कि कलश खाली है और राजा युवनाश्व ने वह खुद पानी पीने की बात भी बताया। तब ऋषि ने कहा कि ये सब दैव की प्रेरणा से हुआ है, इसलिए राजा ने प्यास से व्याकुल होकर मंत्रपूरित जल पिया है, जिससे राजा को ही एक पुत्र प्रसव करना होगा। इसके सौ वर्ष बीतने पर राजा की बाई कोख फाड़कर सूर्य के समान तेजस्वी बालक निकला। आश्चर्य की बात यह है कि ऐसा होने पर भी राजा की मृत्यु नहीं हुई। उस बालक को देखने के लिए स्वयं इंद्रदेव आए थे। उनसे बाकी देवताओं ने पूछा कि किम धास्यति, यानी यह बालक क्या पिएगा। इस पर इंद्रदेव ने उसके मुख में अपनी तर्जनी उंगली देकर कहा कि mandhata, यानी मेरी उंगली पिएगा। इसी से देवताओं ने उसका नाम mandhata रखा। फिर इंद्रदेव ध्यान करते ही धनुर्वेद के सहित संपूर्ण वेद और दिव्य अस्त्र उसके पास उपस्थित हो गए। साथ ही अजगव नामक धनुष, सिंगों के बने बाण और अभेद कवच भी आ गए। इसके पश्चात स्वयं इंद्रदेव ने mandhata का राज्याभिषेक किया और सभी देवता अपने अपने लोक चले गए। mandhata की कहानी सुनने के पश्चात पांडव लोमश और धौम्य ऋषि के साथ विंशन तीर्थ की ओर निकले।